यूपी बीएड की जो काउंसलिंग होनी है उसको लेकर बहुत सारे आप सभी लोगों के सवाल हैं कि काउंसलिंग कब होगी, काउंसलिंग में डॉक्यूमेंट्स क्या लगेंगे, कौन सा कॉलेज बेहतर रहेगा, कहाँ पर कॉलेज चूज करें, फीस क्या होगी, क्या उसमें क्राइटेरिया होगा, कैसे कॉलेज जाना है, कॉलेज जाके करना है, कुछ लोग कॉलेज नहीं अटेंड करना चाहते हैं, क्या फीस होगा, फीस स्ट्रक्चर क्या है, जो गवर्नमेंट द्वारा निर्धारित फीस है उसके अलावा भी क्या स्कूल में फ़ीस लगेगी, लगेगी तो कितनी लगेगी, कौन सा कॉलेज बेहतर रहेगा, कहाँ पर एडमिशन लें, किससे सलाह लें, सारी जानकारियाँ मिलेंगी। वीडियो के अंत तक बने रहिए। मैं हूं LAVKUSH और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल LAVKUSH YADAV VLOGS। सबसे पहले बता दें कि यूपी बीएड का जो भी एंट्रेंस एग्जाम हुआ है उन सभी बच्चों का रिजल्ट जो है वो जारी हो चुका है। जो बच्चे अभी तक अपना स्कोर कार्ड नहीं डाउनलोड किए हैं जाकर डाउनलोड कर लें। स्कोर कार्ड में दो चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, आपको कितने नंबर मिले हैं और उससे भी महत्वपूर्ण चीज़ है कि कितना आपका रैंक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आपका रैंक, वो आप देख लीजिए एक लाख पचास हज़ार, दो लाख, तीन लाख, चार लाख, जो भी रैंक है, जितनी भी रैंक है सबके एडमिशन होंगे। रैंक के हिसाब से काउंसलिंग शेड्यूल निकलेगा, एक लाख से पचास हज़ार तक फर्स्ट राउंड में, उसके बाद सेकंड राउंड में, फिर थर्ड राउंड में, फिर फोर्थ राउंड में, फिर पूल में, फिर डायरेक्ट, मतलब कई पांच, लगभग पांच चरणों में जाकर बीएड की काउंसलिंग जो है वो कंप्लीट होगी। तो सबसे पहले आप अपना रैंक जो है वो देख लीजिए कितना है, उसके अकॉर्डिंग ही आपका काउंसलिंग होना है। काउंसलिंग आप ऑनलाइन होती है, किसी भी महाविद्यालय या किसी विश्वविद्यालय में आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। आप अपने घर बैठे मोबाइल से, कंप्यूटर से आप अपना काउंसलिंग कर सकते हैं। बात आती है कि कौन सा कॉलेज चूज करें, सबसे महत्वपूर्ण सवाल यही है। तो सबसे पहले आप अपने आसपास के कॉलेजों में जानकारी ज़रूर कर लें कि आपको क्या सुविधा मिल रही है, फीस के अलावा वो आपसे कितना फीस चार्ज करना चाह रहे हैं। अगर आप कॉलेज नहीं अटेंड करना चाहते हैं तो वो आपसे क्या चार्ज करना चाहते हैं, ठीक है, ये सारी जानकारियाँ आप ले लीजिए, उसके बाद ही उनका कॉलेज जो है चूज करिए। और अभी काफ़ी समय है, जो काउंसलिंग होनी है वो संभवतः सितंबर लास्ट में शुरू होगी, तो अभी आपके पास मैक्सिमम बीस से पच्चीस दिन का टाइम है। आप अपने आसपास कॉलेज जो भी नज़दीकी पढ़ रहे हैं वहाँ संपर्क जरूर कर लीजिए। और आपको एक चीज़ बता दें, किसी भी ब्रोकरेज के चक्कर में मत पड़िए। कोई अगर कह रहा है मैं आपका एडमिशन करा दूंगा, उससे बिल्कुल सावधान रहें, चाहे वो आपके टीचर ही हों। सबसे पहले आप कोशिश करें कि आप खुद डायरेक्ट कॉलेज में जाएं। ऐसा कुछ नहीं अगर आप डायरेक्ट जाएंगे तो आपको बेवकूफ़ बनाएंगे। अगर आप डायरेक्ट जाते हैं किसी भी कॉलेज में तो आपको सही चीज़ मिलेगी, एक्चुअल चीज़ें बताई जाएंगी। लेकिन अगर आप किसी के भी थ्रू जा रहे हैं कॉलेज में तो सिर्फ नुकसान आपका है, ना उसमें कॉलेज का नुकसान है, ना जो उसका नुकसान है जो लेके जा रहा है। तो मेरी सलाह यही है कि जो भी लोग बीएड एंट्रेंस एग्ज़ाम दिए हैं, जिनका रिजल्ट आ चुका है, सभी बच्चे खुद से कॉलेज पहुंचकर अपनी जानकारी लें। और जो बच्चे बीएड करना चाहते हैं, बाहर से हैं, दूर से हैं, नहीं आना पा चाह रहे हैं या नहीं आ सकते हैं, कोई भी समस्या है तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन नंबर में दिए गए मोबाइल नंबर पर व्हाट्सअप करिए। और हमारा मोबाइल नंबर है eight eight five eight four five three one six five. इस पर आप व्हाट्सअप करके सारी जानकारी ले सकते हैं। बीएड के लिए हमारे महाविद्यालय में सौ सीट उपलब्ध है, ठीक है, जिसमें से पचहत्तर सीट साइंस आर्ट साइड के बच्चों के लिए, आर्ट और कॉमर्स, और पच्चीस सीट जो है वो एग्रीकल्चर और साइंस के बच्चों के लिए है। तो सीट की कोई समस्या नहीं है, आप आइए, गवर्नमेंट फीस के अलावा मैक्सिमम जो है, मैक्सिमम जो खर्चे हैं वो बहुत ज़्यादा नहीं, तीन से चार हज़ार रुपये मैक्सिमम लगने हैं, उससे ज़्यादा कोई एक्स्ट्रा फीस नहीं लगेगी। चाहे आप कॉलेज आइए या ना आइए, उससे कोई इशू नहीं है। अगर आप बाहर से हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मेरी सलाह यही है कि आप एडमिशन कहीं भी लीजिए, अपने नज़दीकी जहाँ भी आपको मिलता है, जहाँ जगह मिल जाती है, आपको सीट मिल जाती है। लेकिन बस ये चीज़ ध्यान रखिए, किसी के भी ब्रोकरेज के चक्कर में ना पड़िए। बस इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नए एपिसोड में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।